Hello friends, welcome to your channel catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, जैसे कि आप लोग मुझसे बार बार बोल भी रहे थे कि आईसीटी का जो है आप लोग को वीडियो चाहिए, तो मैं बता दूं आईसीटी के एक्चुअली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तो ठीक है आप, आपको मिल जाएंगे, वो हम कर लेंगे, लेकिन थोड़ा सा आईसीटी के बारे में डिस्क्रिप्टिव जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि अगर आपको एग्जैक्टली, अ, जैसे अब मान लीजिए मैं एक क्वेश्चन ही दे दूँ कि आईसीटी का फुल फॉर्म, तो ठीक है, आप लोग को कंफ्यूज करने के लिए वहाँ पे सी टी का इस तरह से मिलता जुलता ही आंसर रहेगा कि अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहे तो आपके मिस्टेक होने के चांसेस 90% है। इसीलिए थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए आईसीटी को लेकर के। तो एक वीडियो तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को दे चुकी हूँ, सेकेंड वीडियो ये है, बस ये दो वीडियो तो इम्पॉर्टेंट है, उसके बाद से एमसीक्यू सही रहेगा। तो चलिए देखते हैं इसमें हमको, हमें जो, अ, करना है वो आईसीटी में जो है, आईसीटी हो गया आप समझ लीजिए टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी को जो है हम एजुकेशन में, अ, यूज़ करते हैं, अ, अ, टीचिंग को, लर्निंग को एनहेंस करने के लिए, यानी कि एजुकेशन की जो है क्वालिटी बढ़ाने के लिए। तो इसमें किस तरह से यूज़ किया जाता है, क्या होता है, वो सारी चीज़ें हम आज देखेंगे। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छी तरीके से क्लास देखिएगा क्योंकि इससे बहुत सारे ऑब्जेक्टिव निकलेंगे और कहाँ कहाँ ऑब्जेक्टिव निकलेगा वो भी मैं आपको बताते चलूँगी, लेकिन इससे ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव बहुत सारे बनने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। सो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिएगा। अगर आपको पेड नोट्स या पेड, अ, क्लास चाहिए तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए जो मोबाइल नंबर दिया गया है आप उस पर आपको कॉल या मैसेज करना है। अब सेकेंड ईयर का भी क्लास स्टार्ट किया गया है और सेकेंड बैच एक्चुअली में अब स्टार्ट हो गया है, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। सेम चीज़ जो है आगरा यूनिवर्सिटी के लिए है, आगरा यूनिवर्सिटी के सेकेंड ईयर का बैच भी स्टार्ट हुआ है तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आपके बहुत और सारी यूनिवर्सिटीज़ है, बिहार की यूनिवर्सिटीज़ है, Agra university B.Ed first year है, उन लोगों का क्लास चाहिए तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले तो आईसीटी का जो है एग्जैक्टली हम मीनिंग समझते हैं आईसीटी का क्या है। मीनिंग से मेरा मतलब है कि फुल फॉर्म्स टाइप का। तो आइए हम देखेंगे आईसीटी को हम थोड़ा सा डिवाइड करें क्योंकि ऑब्जेक्टिव, हमें ये देखना है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहाँ कहाँ से निकल सकता है। तो आईसीटी के फुल फॉर्म से ऑब्जेक्टिव निकलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये इस ये जो होता है आ, सूचना की प्रकृति है इसकी। तो आईसीटी में आई से क्या मीनिंग होता है? आई से अभिप्राय है सूचना, जिसमें शामिल है सूचना का अर्थ एवं मूल्य, सूचना को कैसे नियंत्रित किया जाता है, आईसीटी की सीमाएं। आईसीटी में आई जो है इंफॉर्मेशन को डिनोट करता है, ठीक है। अब इंफॉर्मेशन में क्या-क्या चीजें जो है इसमें रखी जाती है, यहाँ से सबसे पहले तो आईसीटी में पूछ देगा कि आई जो है किसको डिनोट करता है, तो आप इंफॉर्मेशन लिख दोगे, ठीक है।
दूसरा चीज है कि आपको ये पूछेगा क्वेश्चन थोड़ा सा और ट्विस्टेड करने के लिए कि इंफॉर्मेशन का जो अर्थ है उसमें क्या-क्या चीजें शामिल है या फिर इंफॉर्मेशन का आ, किस चीज को कंसीडर किया जाता है। तो देखिए, सूचना में जो है आप उसके वैल्यू, सूचना इंफॉर्मेशन को कैसे नियंत्रित करना है, कंट्रोल करना है, ये दो चीजें आती हैं। तो इन दोनों में से कोई अगर रहेगा ऑप्शन में तो आपको टिक करना है, ठीक है। अभी हम देखेंगे सूचना का प्रबंधन, मैनेजमेंट कैसे होता है। तो इसमें शामिल किया जाता है आंकड़ों को कैसे, आंकड़ों को कैसे प्राप्त किया जाता है, प्रभावशाली प्रयोग के लिए उसका कैसे सत्यापन और भंडार किया जाता है, व्यवस्था, प्रोसेसिंग और सूचना का वितरण, सूचना को सुरक्षित रखना, सूचना को बांटने के लिए नेटवर्क डिजाइन। देखिए, जो ऑर्गेनाइजेशन, जो अ, अ, बोल सकते हैं मैनेजमेंट होता है सूचना का, इंफॉर्मेशन का, वो डेटा के थ्रू होता है। कभी भी ये बात याद रखिएगा, सूचना जो है, इंफॉर्मेशन जो है किससे बनता है, तो इंफॉर्मेशन का अगर मैं एक शॉर्ट डेफिनेशन बोलूँ तो ये हो जाता है अ बंचेज ऑफ डेटा। डेटा जो है, आंकड़े जो है, आंकड़े को जब हम इकट्ठा करते हैं तो सूचना बनता है, याद रखिएगा। आंकड़ों को जब हम इकट्ठा करते हैं तो सूचना बनता है। तो सूचना के प्रबंधन में यानी मैनेजमेंट में हमें सबसे पहले जो है आंकड़े कहाँ से प्राप्त करने हैं, कैसे प्राप्त करने हैं, वो देखना होता है। और उसके बाद जो है इसको हम कैसे वेरीफाई करें। अभी सभी आंकड़े जितने भी हमें डेटा मिलेंगे वो सभी के सभी सही तो नहीं होंगे, तो हमें उसको वेरीफाई प्रोसेस पे ले जाना पड़ता है, वेरीफाई करना पड़ता है और उसके बाद फाइनली हमें स्टोर करना पड़ता है। तो जब हम उसको स्टोर करते हैं और प्रोसेसिंग में लगाते हैं तो जाकर के वो सूचना बनता है। मतलब ऐसे ही कोई भी डेटा सूचना नहीं बन सकता है। सूचना को इकट्ठा किया जाता है, उसको वेरीफाई किया जाता है, फिर उसको स्टोर किया जाता है, उसके बाद जो है सूचना बनता है, ठीक है। तो व्यवस्था, प्रोसेसिंग और सूचना का वितरण होता है, सूचना को सुरक्षित रखना होता है, सूचना को बांटने के लिए नेटवर्क डिजाइन की जरूरत पड़ती है। अब हमें सूचना तो मिल गया, लेकिन आप तक ये सूचना कैसे पहुंचे, तो उसके लिए हमें अच्छी तरीके से प्लानिंग की जरूरत पड़ती है, डिजाइन की जरूरत पड़ती है कि किस तरह से आपके पास ये सूचना पहुंचाई जाए। तो वो सारी चीजें जो है मैनेजमेंट में होता है, जो है सूचना के मैनेजमेंट में होता है। तीसरा हमारा है सूचना प्रणालियों की व्यूह रचना। जो हमारी सिस्टम है, एक्चुअली इंफॉर्मेशन का जो देने का सिस्टम है या रखने का सिस्टम है, उसका उसको एक तरह से प्लान किया जाता है, उसके लिए स्ट्रैटेजी बनाई जाती है। इससे यह विचार किया जाता है कि आईसीटी का व्यापार या संगठन में लक्ष्य और उद्देश्य को हासिल करने के लिए किस प्रकार प्रयोग किया जाता है। तो ये सारी चीजें जो है हमें इसके व्यू रचना यानी स्ट्रैटेजी बनाते टाइम में जो है करनी पड़ती है।
इस प्रकार हम देखते हैं कि आईसीटी में वह कोई भी उत्पाद शामिल होगा जो सूचना को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से डिजिटल रूप में भंडार, पुनः उत्पादन, व्यवस्थित, स्थानांतरण या ग्रहण करेगा। देखिए अभी यहाँ पे हमारा सूचना सिर्फ आईसीटी का मतलब सिर्फ सूचना नहीं हुआ, आईसीटी में आई सिर्फ सूचना को जो है डिनोट करता है, फिर उसके बाद सी है, फिर टी है। तो इसमें हम ये क्या देखते हैं कि सूचना को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जो है किस तरह से हम स्टोर कर पाए, भंडारण कर पाए उसका, फिर उसके बाद से उस सूचना से दूसरी सूचना, दूसरी इंफॉर्मेशन निकाल सकें, फिर उसके बाद से जो है उसको हम अच्छी तरीके से व्यवस्थित करके रख पाए और फाइनली हम उसको जो है ट्रांसफर कर पाए। तो ये सभी चीजें जो होती है इलेक्ट्रॉनिक तरीके से होती है, डिजिटल रूप में होती है, तो वो आईसीटी के अंतर्गत आती है, याद रखिएगा। अब जैसे मुझे एक सूचना मिला, ठीक है, मुझे कुछ डेटा मिला, वो मैं मैंने उसको डेटा को कलेक्ट किया और वो मेरे लिए सूचना हुआ, वो मैंने डायरेक्ट आपको फेस टू फेस जा करके दे दिया, तो वो आईसीटी के अंतर्गत नहीं आएगा, वो सिर्फ सूचना बनेगा, वो सूचना रहेगा, इंफॉर्मेशन रहेगा, जो कि मैंने आपके पास ट्रांसफर करने के लिए क्या किया, डायरेक्ट मेथड अपनाया, आपके पास डायरेक्ट मैं गई और मैंने आपको बता दिया, तो ये एक अलग चीज हो जाता है। लेकिन इंफॉर्मेशन को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से आ, किस तरह से हम कलेक्ट करके रखें, उसको उसको स्टोर करें, फिर उसके बाद जो है ट्रांसफ़र करें, उसको मैनेज करके अच्छे से रखें और ट्रांसफ़र करें इलेक्ट्रॉनिक तरीके से डिजिटल रूप में, वो जो है आईसीटी के अंतर्गत आता है। अब इसमें कौन कौन से हैं, तो जैसे फॉर एग्जांपल देखिए व्यक्तिगत कंप्यूटर, जैसे ये मेरा लैपटॉप है, मैं लैपटॉप से भी आपका ले रही हूँ क्लास, तो, तो ये मेरा लैपटॉप है, इसके थ्रू जो है मैं आपको सूचना ट्रांसफर कर रही हूँ, इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर रही हूँ, नॉलेज जो है ट्रांसफर कर रही हूँ, ठीक है। तो ये हो गया। फिर उसके बाद डिजिटल टेलीविजन के थ्रू, ईमेल के थ्रू, रोबोट के थ्रू, वीडियो तथा ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग, डिजिटल लाइब्रेरी, इन सब के थ्रू जो है हम इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करते हैं और तब ये आईसीटी के अंतर्गत आता है। शिक्षा के क्षेत्र में आईसीटी की उपयोगिता क्या है, तो ये चीज अभी जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ ये भी आईसीटी के अंतर्गत आ रहा है ना। एजुकेशन को जो है हम लोग टेक्नोलॉजी के माध्यम से दे रहे हैं, तो ये क्या हो गया, ये तो हमारा हो गया आईसीटी। तो यहाँ पे इसकी उपयोगिता यानी यूजेस देखना है। आप देखिए यहाँ पे अभी मैंने यहाँ तक जो करवाया इसमें चार से पांच जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाएंगे। सबसे पहले तो ये जो एग्जाम्पल दिया गया उसमें वो दे देगा कि जो है आईसीटी के तहत आईसीटी के तहत सूचना ट्रांसफर करने के लिए निम्नलिखित है या फिर ऐसे डैश दे देगा और इनमें से कोई एक रहेगा, बाकी सारे दूसरे चीजें रहेंगे। तो आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि हम इंफॉर्मेशन जो है किसके माध्यम से ट्रांसफर करते हैं कि वो आईसीटी के अंतर्गत आए। तो यहाँ हो गया, ऊपर में मैंने आपको बताया है कि आईसीटी में आई का मीनिंग पूछ सकता है, सी का पूछ सकता है, टी का पूछ सकता है। आ, फिर उसके बाद से जो है आ, सूचना जो है क्या, सूचना का प्रोसेसिंग क्या है वो पूछ देगा, उसका मैनेजमेंट कैसे किया जाता है ये सब पूछ सकता है। अब हम देखेंगे यूज, इसके यूजेस, उपयोगिता। सबसे पहले तो भंडारण, आईसीटी। आईसीटी के प्रयोग द्वारा सूचनाओं का भंडारण करना सुगम हो गया है। बिल्कुल इसको कलेक्ट करके स्टोर करके रखना डेटा को, इंफॉर्मेशन को इजी हुआ है बिल्कुल। इन भंडारण के कारण सूचनाओं की प्राप्ति भी सुगम भी हो गई है। सूचनाओं की प्राप्ति और भंडारण के परिणाम स्वरूप समस-, समस्याओं के समाधान में भी सहायता मिलती है। ये सब चीज आप भी मानते होंगे, भंडारण यानी स्टोर करने में जो है सूचना को आईसीटी बहुत हेल्प करता है, राइट। आईसीटी के माध्यम से हम सूचना जो है, इंफॉर्मेशन इजीली हमें मिल जाती है, फिर हम उसको स्टोर करके भी रख पाते हैं। तो ये सारी चीजें जो है हमें आईसीटी के माध्यम से मिलता है। अब हम कैसे स्टोर करके रख सकते हैं, तो इंटरनेट का प्रयोग करते हैं, ड्राइव में हम अपने रख सकते हैं, मेल यूज करते हैं तो ड्राइव में रख सकते हैं, सीडी, डीवीडी, फ्लॉपी, इन सब के तहत हम रखते हैं। विदेशी भाषाओं का अधिगम, विदेशी भाषाओं को सीखने के लिए केवल पुस्तकों पर निर्भर नहीं रहा जा सकता, इसके लिए आईसीटी का प्रयोग प्रभावी सिद्ध हो रहा है। इस संबंध में भाषा प्रयोगशालाएं, दूरसंचार, video conferencing, audio conferencing, multimedia स्पीकरों आदि का प्रयोग संभव हो पाया है। इस दृष्टि से भाषाओं को सीखना, विशेषकर विदेशी भाषाओं को सीखना अब उतना कठिन नहीं रह गया। पहले क्या होता था कि हमें अगर दूसरे लैंग्वेज को सीखना होता था तो उसके लिए बुक लेकर आओ, फिर बुक में तो सिर्फ लिखा हुआ रहता है ना, प्रोनाउंसिएशन तो रहता नहीं है, तो वो भी एग्जैक्टली आप सही तरीके से नहीं सीख पाते थे। लेकिन अब आईसीटी के माध्यम से हमारे लिए बहुत ही ईजी हो, हो गया है। हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से, आ, वीडियो से, यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हो, रिकॉर्डेड वीडियो जो होते हैं, इन सब के माध्यम से ऑनलाइन क्लासेस आप ले सकते हो। तो इन सब के माध्यम से जो है हमें एजुकेशन मिल जा रहा है, चाहे वो लैंग्वेज को सीखने में हो। तो ये सब पॉसिबल किसकी वजह से हो पाया है? आईसीटी के वजह से हो पाया है। फिर है उसके बाद शैक्षिक अनुसंधान। आजकल आईसीटी ने अनुसंधान कार्य को अधिक सरल बना दिया है। हर अनुसंधान कार्य में विशेष प्रकार की विभिन्न प्रकार की सूचनाएं तथा आवश्यकताएं बाधित होती हैं। शर्त यह भी है कि ये सूचनाएं वास्तविक और विश्वसनीय होनी चाहिए, क्योंकि अनुसंधान कार्य में से परिणाम निकालने में सूचनाओं का महत्वपूर्ण योगदान होता है। शैक्षणिक अनुसंधान का मतलब क्या हो जाता है कि एजुकेशनल रिसर्च, हमें अपने एजुकेशन को आगे बढ़ाने के लिए, अपडेट करने के लिए इसके रिगार्डिंग हमेशा रिसर्च करना पड़ता है।
कि अब क्या अलग करें, क्योंकि आप लोग भी नोटिस कर रहे होंगे कि जो आने वाला जनरेशन है, जो नया नया जनरेशन आ रहा है, वो थोड़ा सा अपडेटेड हो रहा है। उसको हम कैसे नया दे सकते हैं, उसके लेवल का कैसे दे सकते हैं, इसके लिए हमें अपने एजुकेशन को हमेशा अपडेट करते रहना पड़ेगा। तो ये जो एजुकेशन में जो रिसर्च होता है वो भी आईसीटी के माध्यम से इजी हो गया है। अब हमें ये पता रहता है कि चार साल के बच्चे का दिमागी स्तर क्या है और उसको हम क्या दे सकते हैं और कैसे उसके दिमाग को और तेज बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें आईसीटी के माध्यम से पता चलती है। हम रिसर्च कर पाते हैं, हम सर्वे कर पाते हैं और उसके माध्यम से जो है हम इसको अपने एजुकेशन को इन्हेंस कर पाते हैं। तो ये शैक्षणिक अनुसंधान जो है इजी हुआ है आईसीटी की वजह से, प्रबंधन इजी हुआ है, मैनेजमेंट इजी हुआ है। आईसीटी के सहयोग के बिना निसहाय से दिखाई पड़ता है। शिक्षा के क्षेत्र में प्रबंधन आईसीटी पर आधारित हो गया टोटली। अभी जो एजुकेशन है टोटली अगर देखा जाए तो आईसीटी पर डिपेंडेंट हो चुका है। चाहे आप पढ़ाने के तरीकों को लेकर के बोलिए, पढ़ाने में जो टीचिंग एड्स यूज हो रहे हैं, कोई भी हेल्पिंग हैंड चाहिए होता है तो उसके लिए आईसीटी का जरूरत पड़ता है। फिर हमारे एजुकेशन के उद्देश्य क्या होने चाहिए, करिकुलम बनाने में हर तरह से जो है आईसीटी का यूज हो रहा है। फिर उसके बाद है आपका शिक्षण प्रक्रिया यानी कि टीचिंग प्रोसेस। टीचिंग प्रोसेस में कुछ अगर कमी रह जाती है तो उसको अच्छा करने के लिए हम बहुत सारे टेक्निकल जो है तकनीकों की सहायता लेते हैं। वो क्या होता है, ऑडियो विजुअल एड्स हम यूज़ करते हैं ताकि बच्चों को इंटरेस्ट और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगे और इजीली समझ में आए। फिर हम कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। तो इस तरह से जो है आईसीटी से हम टीचिंग को भी इंटरेस्टिंग बनाते हैं और टीचिंग इंटरेस्टिंग होता है तो बच्चे का लर्निंग इंटरेस्टिंग होता है, वो सही होता है। तो इस तरह से जो है आईसीटी काम कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको देखनी है, आईसीटी काम एक्चुअली में कैसे कर रहा है, ठीक है। अब उसके बाद विशिष्ट बालकों को शिक्षा देने में भी उनको जो है उनकी तो सबसे पहले ये निकाली जाती है। विशिष्ट बालक का मतलब I think आप लोग समझते होंगे कि ऐसे बच्चे जो थोड़े से नॉर्मल नहीं होते हैं, अलग होते हैं, एबनॉर्मल बच्चे होते हैं, उनको हम विशिष्ट बालक में रखते हैं। चाहे वो मंदबुद्धि हो, चाहे प्रतिभाशाली यानी गिफ्टेड स्टूडेंट हो, स्लो लर्नर हो, उन सबको इसमें रखा जाता है। तो आईसीटी के माध्यम से एग्जैक्टली उनके विषय में हमें जानकारी मिलती है, इंफॉर्मेशन मिलता है कि हम उनको कैसे उनके लेवल का जो एजुकेशन दे पाए। जो जिन बच्चों को दिखाई नहीं देता है तो ब्रेल लिपि का यूज़ करते हैं, उससे अपनी पढ़ाई पूरी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ पे ये सारे आपको यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप देख लेंगे। अब हम लिमिटेशन देखेंगे कि आईसीटी का भी लिमिटेशन कहाँ है। सबसे पहला लिमिटेशन है आईसीटी संबंधी सूचना अभी तक देश के स्कूलों में पर्याप्त रूप से उपलब्ध नहीं। ये हमारी कमी है कि हमारे स्कूल में जो है, हमारे सभी स्कूल में आईसीटी का जितना यूज़ होना चाहिए उतना यूज़ नहीं हो पा रहा है, तो इसकी वजह से इसका बेनिफिट हमें जितना मिलना चाहिए उतना नहीं मिल पा रहा है, तो ये हमारी कमी है। फिर है आईसीटी का प्रयोग संदेह एवं डर पैदा करता है कि तकनीक के प्रयोग से उनके हाथ में कुछ नहीं रहेगा। टीचर्स में ये बोलने में बहुत ही खराब लग रहा है, लेकिन बहुत सारे टीचर्स जो है बहुत डरे हुए रहते हैं कि कहीं एक ऐसा दिन ना आ जाए कि कंप्यूटर टेक्नोलॉजी जो है टीचर की जगह ले ले, इसीलिए वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा ये टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं करना चाहते हैं और एक डर उनके अंदर बैठा हुआ है। कुछ सीमा तक स्कूल के विद्यार्थी भी आईसीटी का प्रयोग करने में रुचि नहीं रखते, ऐसा शायद आईसीटी के ज्ञान के अभाव के कारण होता है। डेफिनेटली उनको आईसीटी के बारे में इंफॉर्मेशन क्लियरली नहीं मिली रहती है, इसीलिए अदरवाइज हर एक बच्चा जो है आईसीटी में इंटरेस्टेड होगा ही होगा। शिक्षक भी अपनी पुरानी पद्धति में परिवर्तन नहीं करना चाहते हैं, ट्रेडिशनल मेथड यूज करते हैं, वो नया नया कुछ लाना नहीं चाहते हैं। आईसीटी में शिक्षकों के प्रशिक्षण के अभाव है, टीचर्स को ट्रेनिंग नहीं दी जाती है। अब आईसीटी का ट्रेनिंग टीचर को तो दिया जाना चाहिए ना, जो नए नए टेक्नोलॉजी आ रही है तो टीचर को ट्रेनिंग मिलेगा तभी तो आपको पढ़ा पाएंगे, उसका यूज़ कर पाएंगे। जब उसका यूज़ ही उनको नहीं आएगा तो वो किस तरह से कर लेंगे, तो ये एक प्रॉब्लम है। फिर है स्कूलों में उपलब्ध सीमित सूचनाओं की पृष्ठभूमि, स्कूल में सही तरीके से जो है ये सारी चीज़ें यूज़ नहीं हो पाती है। अब यहाँ से आपका बनेगा ऑब्जेक्टिव। अब यहाँ पर है कि इसको सुधारने के लिए क्या-क्या कदम हमारे इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से उठाई गई है। सबसे पहले तो यहाँ देखिए एनसीईआरटी ने जो है उभरते भारतीय समाज में शिक्षक और शिक्षा के बारे में लिखा था और उसमें 1991 में बताया था कि पाठ्य पुस्तकों की गुणवत्ता में सुधार लाना है तो विषय वस्तु में यानी कि कंटेंट में सुधार होना चाहिए, इंट्रोडक्शन में सुधार होना चाहिए, जो हम मेथड यूज करते हैं, इंट्रोडक्शन स्किल यूज करते हैं उसमें सुधार होनी चाहिए, प्रयुक्त चित्रों की गुणवत्ता और मात्रा में सुधार होनी चाहिए, जो भी हम चित्र यूज करें, डेटा यूज करें, चार्ट यूज करें, उसमें सही तरीके से होना चाहिए, छपाई की गुणवत्ता में जो है इम्प्रूवमेंट होना चाहिए। तो वार्षिक परीक्षाओं को मिला अनुचित महत्व कम हो रहा है और हर मास के अंत में बच्चों के व्यक्तित्व विकास के सभी पक्षों का मूल्यांकन करना, मतलब इवैल्यूएशन से रिलेटेड जो है ये दिया था। तो एनसीईआरटी ने ये सारी चीजें प्रकाशित की और इनको जो है सजेशन, इनको एक ही चीज लगा कि हम ज्यादा से ज्यादा आईसीटी यूज करेंगे तो ये सारी प्रॉब्लम से हम छुटकारा पा सकते हैं। फिर यहाँ पे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में कहा गया कि शिक्षकों का स्तर और उनकी व्यावसायिक क्षमता में सुधार शैक्षिक पुनर्रचना की आधारशिला ही है। 1986 में भी ये बात कही गई थी। तो फिलहाल तो एनसीईआरटी और एससीईआरटी जो है डाइट है, उन्होंने शिक्षा में गुणवत्ता लाने के लिए दशकों का प्रयास कर रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है आईसीटी को यूज़ चाहते हैं, करवाना चाहते हैं, लेकिन अभी भी ये पॉसिबल नहीं हो पाया है। तो ये आईसीटी का आज का सेकेंड क्लास और इतना काफ़ी रहेगा, इतना कॉन्सेप्ट अगर आप लोग जान लेंगे तो थोड़ा बहुत क्वेश्चंस इधर उधर भी रहेगा तो आप लोग कर लेंगे। सो फ्रेंड्स आई होप कि इससे आपको बेनिफिट होगा और उसके बाद हम इसके ऊपर एमसीक्यू भी करेंगे। टेंशन नहीं लीजिए, आईसीटी उतना बड़ा नहीं है, फोर्टी मार्क्स का तो क्वेश्चन आता ही है एग्जाम में, इजीली हो जाएगा। चलिए फिर मिलूंगी आपसे, till then have a nice day.